दोस्तों, प्रोटीन हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है, ये हम सभी जानते हैं, लेकिन अगर प्रोटीन के साथ साथ टेस्ट भी मिले तो क्या बात है। तो इसीलिए आज हम बनाने जा रहे हैं दिल्ली की एक बहुत ही फेमस डिश, जो कि आज घर घर में बहुत फेमस है, soya chaap masala. इसे बनाना बहुत आसान है और बहुत टेस्टी और प्रोटीन से भरपूर होता है। इसे बच्चे बूढ़े सभी बहुत पसंद करके खाते हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। चलिए फिर देर किस बात की, ये बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं हूं एकता और आप देख रहे हैं look on to cook on. Soya chaap masala बनाने के लिए सबसे पहले हम प्याज को इस तरह लंबा लंबा काट लेते हैं और फिर उसे डीप फ्राई कर लेते हैं। आज मैं ग्रेवी कुछ अलग तरीके से आपको बताऊंगी। तो जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं तब तक हम सोया चाप की तरफ चलते हैं। सोया चाप इस तरह स्टिक में मिलते हैं या आपको किसी भी स्टोर में मिल जाएंगे। अगर आपके शहर में सोया चाप नहीं मिलते हैं तो आप इसे बड़ी आसानी से घर पर भी बना सकते हैं। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा तो मैं आपको इसकी रेसिपी भी ज़रूर बताऊंगी। अब हम धीरे धीरे बहुत आराम से स्टिक से इसे अलग कर लेते हैं। अभी ये बहुत सॉफ्ट है क्योंकि फ्रिज से निकालने के बाद 10 मिनट के लिए मैंने इसे पानी में डिप करके रखा था ताकि ये आराम से निकल सकें। अब हम क्या करेंगे, इसे तीन हिस्सों में काट लेंगे। आप चाहें तो दो पीस में भी काट सकते हैं, लेकिन तीन पीस में काटने से इसमें मसाला अच्छे से जाएगा और टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो चलिए, हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम जो सोया चाप हमने काट कर रखा था उसे भी हम फ्राई कर लेते हैं। इससे क्या होता है, सोया चाप की जो अंदर की लेयर्स हैं वो थोड़ी खुल जाती हैं और मसाला अंदर तक अच्छे से भर जाता है। यहाँ पर गैस की फ्लेम हमें लो पर रखनी है। जब तक सोया चाप गोल्डन ब्राउन हो रहा है तब तक हम इसका मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए हम लेते हैं एक कटोरी दही, थोड़ी सी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, आधी चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी कसूरी मेथी, थोड़ा सा पुदीना पाउडर और थोड़ा सा भुना जीरा। अब हम चलते हैं सोया चाप की तरफ। देखिए ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। हमें इसे लो फ्लेम में ही तलना है ताकि ये अंदर से कच्चे ना रहें। अब हमने जो मैरिनेशन तैयार किया था उसमें हम थोड़े से प्याज मिक्स कर लेते हैं जो हमने गोल्डन ब्राउन करके रखे थे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इन सभी को हम मिक्स कर लेते हैं। थोड़ी सी हम डालते हैं काश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। अगर आप बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट चाहते हैं तो मिर्च आपको थोड़ी ज़्यादा ही रखनी होगी। अब हम इस सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और जो सोया चाप हमने तल कर रखे थे उसे भी इसमें डालकर अच्छी तरह से इसे मैरिनेशन में कोट कर लेते हैं।
मैरिनेट करने के बाद हम इसे 10 मिनट से आधे घंटे के लिए रख सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब हम चलते हैं इसका मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं टमाटर, 5 टमाटर लिए हैं मैंने, थोड़ी सी हरी मिर्च, 2 से 3 हरी मिर्च और अदरक का टुकड़ा। इन सभी को हम पीस कर इसका एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। फिर हम चलते हैं एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल ले लेते हैं और उसमें डालते हैं कुछ खड़े मसाले, जैसे कि दालचीनी, तेज़पत्ता, जीरा, बड़ी इलायची, 2 खड़ी लाल मिर्च और थोड़े से लहसुन। इन सभी को हम अच्छी तरह से भून लेते हैं। इसके बाद हम इसमें डालते हैं लाल काश्मीरी मिर्च, ये बहुत ज़रूरी है कलर के लिए। और उसके बाद हम इसमें टमाटर का जो हमने पेस्ट बना कर रखा था उसे ऐड कर लेते हैं। अब हमें इसे पानी सूखने तक भूनना है। इसे 5 मिनट के लिए तेज़ आंच पर हम भूनेंगे। उसके बाद हम इसे लो पर कर कर ढककर रख देंगे। जब तक टमाटर भून रहे हैं तब तक हमने जो प्याज गोल्डन ब्राउन कर कर रखे थे उसे भी हम ग्राइंडर में पीस लेते हैं। थोड़ा सा हम पानी डाल लेते हैं जिससे इसका पेस्ट बहुत आराम से बन सके। ये देखिए टमाटर अच्छी तरह से भून चुके हैं, तेल भी सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा धनिया और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा हम डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला अगर आप ज़्यादा ना डालना चाहें तो बिल्कुल ना डालिए, क्योंकि मेरा काम है आपको रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट देना, इसलिए मैं इसमें मसाले ज़्यादा डालती हूँ। अब हमने जो प्याज का पेस्ट बना कर रखा था उसे इसमें ऐड कर लेते हैं। प्याज को पहले ही हमने तल लिया था, इसलिए इसे बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 2 मिनट के लिए हमें इसे भूनना है। अभी हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। इसके बाद हम इसमें डाल लेते हैं जो हमने मैरिनेट करके रखे थे सोया चाप, उन सभी को डालकर इसे अच्छी तरह से 2 मिनट के लिए और भून लेते हैं। अभी हमें इसमें पानी ऐड नहीं करना है, क्योंकि अगर हम पानी ऐड कर देंगे तो मसाला सोया चाप के अंदर लेयर तक नहीं जाएगा। इसलिए कभी भी कोई भी सब्जी मसाले में ऐड करें तो तुरंत पानी ना डालें, थोड़ी देर बाद पानी डालें। अब हम क्या करेंगे, जिस बर्तन में हमने मैरिनेट किया था उसी बर्तन में हम पानी डालकर इसमें ऐड कर लेंगे, क्योंकि जो बचा हुआ मसाला होता है वो भी इसमें आ जाता है और हमारा मसाला वेस्ट नहीं होता। अब हम इसे 5 मिनट के लिए भून लेते हैं। थोड़ा सा हम डालेंगे बटर इसके टेस्ट को और बढ़ाने के लिए, थोड़ी सी कसूरी मेथी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर के बाद हम थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करेंगे, तब तक हम इसे ढककर पका लेते हैं। इसे 5 मिनट के लिए पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना। ये देखिए ग्रेवी बिल्कुल रेडी है। धनिया हम ऊपर से गार्निश करने के लिए डाल लेते हैं। आ रहा है ना मुंह में पानी दोस्तों, तो जल्दी से आप बनाइए घर में और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि आपको ये डिश कैसी लगी। ये डिश वाकई में बहुत टेस्टी होती है दोस्तों और प्रोटीन से भरपूर होती है, इसलिए आप हर हफ्ते एक बार ज़रूर बनाएं।
इसमें बहुत ज़्यादा मसाले भी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट चाहिए तभी ये मसाले ऐड करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि आगे भी आप इसी तरह के नए नए वीडियोस देख सकें। इसी के साथ हम मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.